साथियों, पिछले तीन चार दिन से सरकार और सरकार के ढोल बजाने वाले महंगाई की दर का एक गलत और झूठा ढोल बजा रहे हैं। आज उस ढोल की पोल खोलने में आपके सामने आया हूं। पिछले तीन चार दिन से ये बताया जा रहा है कि देश में डब्ल्यूपीआई, जिसको होलसेल प्राइस इंडेक्स कहते हैं, वो नेगेटिव हो गया, सीपीआई भी थोड़ा कम हो गया, तो महंगाई से देश को राहत मिल गई। ये बड़े बड़े अक्षरों में ढोल बजाया जा रहा है और कई जगह उस ढोल को बड़े बड़े अक्षरों में लिखा भी जा रहा है। आज मैं उसी आंकड़ों की ढोल की पोल खोलने आपके सामने आया हूं। नेगेटिव होलसेल प्राइस इंडेक्स कुछ एसेंशियल कमोडिटीज़ में हुआ, पर मैं आपसे पूछता हूं, क्या एक भी एसेंशियल कमोडिटी की कीमत में कोई कमी आई? आंकड़े छोड़ दीजिए, आंकड़ों की बात अभी करूंगा पांच मिनट बाद। वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, ऑयल्स, सीरियल्स, इसमें डब्ल्यूपीआई या तो नेगेटिव आया, और नेगेटिव भी छोटा मोटा नहीं, डबल डिजिट नेगेटिव। पर क्या सब्जियों के दाम आपको कम होते दिखे या देश में किसी और व्यक्ति को कम होते दिखे? क्या अनाज के दाम किसी को कम होते दिखे? पेट्रोल नेगेटिव डब्ल्यूपीआई में था, क्या पेट्रोल और एलपीजी जिसका कि नेगेटिव डब्ल्यूपीआई है, क्या पेट्रोल और डी, डीजल और एलपीजी का दाम एक पैसा भी किसी ने कम होता हुआ देखा? आंकड़ों की बात आंकड़ों से करूंगा और आंकड़ों को ही डिफ्यूज करूंगा, और सारे आंकड़े भारत सरकार के हैं। तो क्या हो रहा है, सूट बूट की सरकार या तो खुद बेनिफिट हो रही है या अपने कुछ मित्रों को बेनिफिटेड कर रही है, होलसेलर्स को। अंतिम कंज्यूमर को कोई फायदा नहीं मिल रहा। मैं बात की शुरू करूं आगे, उससे पहले आपको डब्ल्यूपीआई और सीपीआई का मौलिक अंतर बता देता हूं। WPI wholesale price index, retail जो रिटेलर कंज्यूमर को जो चीज बेचता है उससे पहले जो भी प्राइस में डिफरेंस आता है वो डब्ल्यूपीआई में कैप्चर होता है। जैसे कोई प्रोड्यूसर किसी होलसेलर को बेचेगा वो डब्ल्यूपीआई में आएगा, पर अगर दुकानदार आपको या मुझे बेचेगा वो सीपीआई में आएगा। तो अब हो क्या रहा है देश में, मई 2023 में आंकड़ा आया कि डब्ल्यूपीआई minus three point four eight percent है और सीपीआई plus four point two five percent है। मतलब डब्ल्यूपीआई लगभग माइनस साढ़े तीन प्रतिशत और सीपीआई पॉजिटिव सवा चार प्रतिशत। और मैं कुछ आ, कुछ जरूरी वस्तुओं के डब्ल्यूपीआई रखता हूं आपके सामने। सब्जियों में माइनस बीस पॉइंट एक प्रतिशत, आलू माइनस अट्ठारह पॉइंट सात प्रतिशत, ऑयल सीड्स जिससे कि ईटेबल ऑयल बनता है उसमें माइनस पंद्रह पॉइंट छः प्रतिशत, vegetable and vegetable oils and fats जिसको हम घी कहते हैं वो माइनस उनतीस पॉइंट पाँच प्रतिशत। ये डब्ल्यूपीआई मतलब जो प्रोड्यूसर है उसके वहां से दाम कम हो रहे हैं। और यही सारी चीजें सीपीआई है फूड एंड बेवरेजेस का, वो है तीन पॉइंट दो नौ प्रतिशत। अर्थात अगर मैं किसान हूं तो मैं जो फसल पैदा कर रहा हूं, सब्जियां उत्पादित कर रहा हूं या ऑयल सीड्स का उत्पादन कर रहा हूं, मेरे लिए दाम घट रहे हैं और मैं ही वो किसान अपने परिवार के कंजम्पशन के लिए वो चीज बाजार से लेने जाता हूं तो दाम बढ़ जाते हैं। तो कौन बेनिफिट हो रहा है मोदी जी? इसमें ना तो किसान बेनिफिट हो रहा है ना फाइनल कंज्यूमर बेनिफिट हो रहा है। या तो आप बेनिफिटेड हो रहे हो या होलसेलर्स बेनिफिट हो रहे हैं और आप मूक दर्शक बन के बैठे हो और आपके ढोल बजाने वाले ढोल बजा रहे हैं। दूसरा, पेट्रोल की बात करते हैं। क्रूड पेट्रोलियम का डब्ल्यूपीआई और सारे सरकारी आंकड़े हैं, जो कच्चा तेल है उसका डब्ल्यूपीआई मई 2023 में माइनस सत्ताईस प्रतिशत रहा, मतलब सत्ताईस प्रतिशत कम हुआ मई 2023 में मई 2022 के मुकाबले। एलपीजी माइनस चौबीस पॉइंट तीन प्रतिशत, मतलब एलपीजी के दाम लगभग साढ़े चौबीस प्रतिशत मई 2023 में मई 2022 की तुलना में गिरे। पेट्रोल माइनस नौ पॉइंट चार प्रतिशत, हाई स्पीड डीजल माइनस सत्रह प्रतिशत। और वहीं सीपीआई कहता है फ्यूल एंड लाइट में plus four point six four percent की वृद्धि हुई। मतलब कच्चा तेल सरकार खुद मान रही है, ये मेरा आंकड़ा नहीं है, ये जो सरकार ने प्रेस रिलीज जारी करी चौदह जून को उसका आंकड़ा है <coughs> जिसके बाद ढोल बजाए गए। उस आंकड़े के अनुसार एलपीजी में 24.3 प्रतिशत की कमी हुई मई 2023 में मई 2022 की तुलना में। <coughs> उसके अनुसार पेट्रोलियम में 27 प्रतिशत की कच्चे तेल की कमी हुई, पर हमको क्या एक पैसा भी पेट्रोल डीजल एलपीजी सस्ती हुई? एक पैसा भी। वहां पे 27 प्रतिशत की कमी एलपीजी में, 24 प्रतिशत की कमी एलपीजी, साढ़े चौबीस की कमी एलपीजी में, 27 की कमी कच्चे तेल में, 9.4 की कमी पेट्रोल में, सत्रह पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत की कमी एचएसडी में। और फायदा क्या कंज्यूमर को मिला? और मैं नहीं कह रहा, सरकार भी कह रही है कि कुछ नहीं मिला, उल्टा दाम बढ़ रहे हैं।